नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर ज्ञानवापी विवाद से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं। आज दो जगह अहम सुनवाई हुई, पहला Varanasi कोर्ट में तो वहीं दूसरी अहम सुनवाई Supreme Court में हुई है। Varanasi कोर्ट में एक अहम बात की सुनवाई हुई, हालांकि आज सत्रह तारीख है, रिपोर्ट पेश करना था, पर कोर्ट कमिश्नर ने दो दिन का वक्त मांगा तो Varanasi कोर्ट ने दो दिन का वक्त दे दिया है, यानी कि दो दिन के बाद पूरी सर्वे की रिपोर्ट सौंपी जाएगी। वहीं सबसे बड़ी अपडेट जिसपे सभी की निगाहें टिकी हुई थी कि Supreme Court क्या कुछ फैसला सुनाता है, तो Supreme Court ने नोटिस जारी किया है। Supreme Court ने अपने आप को इस पूरे मामले से दरकिनार करते हुए कह दिया है कि निचली अदालत ही, निचले कोर्ट ही इस पूरे मामले का निपटारा करे। साथ ही एक बड़ी बात Supreme Court की तरफ से की गई कि Namaz के लिए किसी को ना रोका जाए, साथ ही जहां पर Shivling मिला है उसको संरक्षित किया जाए। सुनवाई पूरी हो चुकी है और अब अगली सुनवाई उन्नीस तारीख को की जाएगी। इस बड़ी अपडेट में मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. सबसे पहले Supreme Court में आज क्या क्या हुआ?
देखिए, Supreme Court ने एक तरीके से ये मान लिया कि ज्ञानवापी परिसर के अंदर जिस Shivling की चर्चा हो रही थी वो एक Shivling है। वो अपने बयान में उन्होंने कहा है कि उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करे सरकार और जो वजूखाना है उसको सील किया जाए। मतलब ये कि बनारस की कोर्ट ने जो फैसला सुनाया कि वजूखाना को सील किया जाए और Shivling को प्रोटेक्ट किया जाए, वहां उसके आसपास किसी को भटकने नहीं दिया जाए, सीआरपीएफ के द्वारा उसकी निगरानी की जाए और प्रशासन इसकी जिम्मेदारी ले। एग्जैक्टली वही बात Supreme Court की तरफ से कहा गया। ये सबसे बड़ी खबर कि Supreme Court ने हिंदू पक्ष के फेवर में इतना बड़ा फैसला सुनाया है। क्यों गए थे मुस्लिम पक्ष? वो इसलिए गए थे कि लगातार इस बात को कहा जाता कि 1991 के कानून को क्या अवहेलना हो रही है और इसलिए ये जो कोर्ट के अंदर जो फैसले लिए जा रहे हैं, बनारस कोर्ट के अंदर वहाँ जो सर्वे किया जा रहा है वो सर्वे बेकार है, सर्वे पे रोक लगानी चाहिए, जो फैसला बनारस के कोर्ट ने दिया उस पे भी पा-, पाबंद हो जाना चाहिए। कोई कानून जो जितने सारे आदेश जो दिए गए थे उसको खत्म करने का प्ली था Supreme Court में। इनको लगा कि भाई Supreme Court में जाएंगे और वहां हम कहेंगे कि 1991 का कानून जो है वो आड़े हाथ आ रहा है, my Lord ये तो मस्जिद है, यहीं पे हम कई सालों से करते आ रहे हैं और हमें तंग किया जा रहा है, मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है। Supreme Court ने कहा नथिंग डूइंग, वहां पे Shivling मौजूद है तो उसकी सुरक्षा हो।
वहां पे जो वजू किया जा रहा था उस पे बिल्कुल बैन हो, पाबंदी हो, और जो तमाम जो सबूत हैं उसकी सुरक्षा, और इसको लेकर के यूपी की सरकार से एक रिपोर्ट तलब की गई है Supreme Court के द्वारा। यूपी की सरकार ने कहा कि मुझे दो दिन का वक्त चाहिए। ये दो दिन का वक्त जब दिया गया है, इसलिए सुनवाई 19 तारीख को कर दी गई है। तब 19 तारीख को सरकार का पक्ष आएगा। अभी तक तो बनारस में सरकार नहीं थी, लेकिन Supreme Court ने सरकार को भी अपने इस पूरे केस में शामिल कर लिया है। तो 19 तारीख को योगी सरकार Supreme Court के अंदर अपना पक्ष रखेगी और उसके बाद ये मसला आगे चलेगा।
चलिए, तो 19 तारीख को अगली सुनवाई होगी, लेकिन मुस्लिम पक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अगर वजू को आप सील कर देंगे तो नमाज कैसे होगा, क्योंकि Supreme Court ने यह भी आदेश दिया कि नमाज के लिए आप नहीं रोक सकते।
देखिए, वहां पे वजू करने के लिए और भी तरीका होता है, कोई जरूरी नहीं कि उसी जगह पे वजू हो। वहां पे जो वजू खाना इन लोगों ने बनाया था वहां पे क्या था, जहां Shivling पड़ी हुई है वहां पे तो एक टब के जैसा, एक टंकी के जैसा सीमेंटेड उसमें पानी आपने रख रखा है, आसपास लगे हुए हैं नल, उससे आप कर सकते हैं, तो आप कहीं और भी नल लगा करके कर सकते हैं। Supreme Court ने कहा है नमाज में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, प्रशासन इस बात को इंश्योर करे। बनारस के कोर्ट ने कहा कि 20 आदमी को आप अलाउ कीजिए, तो नमाज हो कोई दिक्कत नहीं है। नमाज जिस जगह पे हो रहा था अभी तत्काल उसको जो फिलहाल उसको जारी रहने दिया जाए, ये Supreme Court का आदेश है। लेकिन अब ये कहोगे कि भाई जहां पे Shivling रखा हुआ है वहां पे अब वजू करने के लिए आपको अलाउ किया जाए, ये तो नाकाबिले बर्दाश्त है। जहां पे अब Shivling है वहां पे तो अब कोई वजू नहीं कर सकता। और ये कोर्ट और बनारस का कोर्ट हो या Supreme Court है, इन दोनों ने कह दिया कि अब वो सील रहेगा, अब वहां पे कोई वजू नहीं करेगा। तो इस कानून को तो मानना पड़ेगा ना। ऐसे तो संविधान संविधान कहते हैं, कानून कानून, Supreme Court Supreme Court कहते हैं। भाई Supreme Court आप ही गए, Supreme Court के आप अर्जी लगा रहे हो तो Supreme Court का फैसला भी आप मानो। तो मुस्लिम पक्ष ये अपना जो दलीलें देते रहे।
लेकिन शुरुआत में Supreme Court ने सख्त टिप्पणी की कि इन सब मामले को लेकर सुनवाई के लिए यहाँ ना आए, निचली अदालत में ही निपटा लें।
देखिए, ये हर चीज में आप कूद के चले जाते हो। वहां पे Supreme Court में क्या होगा, जो चीजें लोग, मैं बता रहा हूं वो क्यों ऐसा कहा गया, ये टिप्पणी क्यों कही इन लोगों ने। वही आर्गुमेंट जो मुस्लिम पक्ष ने बनारस के कोर्ट में दिया था कि ये जो है टाइटल सूट नहीं है, सिविल सूट है, ये पूजा के अधिकार के लिए किया गया सूट है। तो भाई वहाँ भी कोर्ट ने यही कहा कि भैया सर्वे कर लो, पता कर लो जहाँ पे पूजा होता था नहीं होता, मंदिर है भी नहीं है। कल आप कहें कि भाई फला फला जगह पे मुझे पूजा करने की अनुमति दी जाए, वहाँ पे एक मंदिर है, तो कोर्ट तो वहाँ जाकर के वीडियोग्राफी नहीं करेगा, कहेगा कि भाई कि क्या सबूत है वहाँ पे। तो कोर्ट जो है अपना आदमी को नियुक्त करेगा और कहेगा कि भाई पता करो कि भाई वो अंदर क्या है। यही काम हुआ Supreme Court में, यही आर्गुमेंट इन्होंने दिया। आर्गुमेंट इनके पास है नहीं। आर्गुमेंट जाकर के Supreme Court में वही बातें जो इन्होंने बनारस के कोर्ट में जाकर के कही, तो वो Supreme Court ने भी कहा कि भाई सर्वे भी हो गया, सब कुछ हो गया। जब ऑलरेडी सिमिलर लाइन पे केस चल रहा है, उसमें कोई फैसला नहीं आया है, आप क्यों राहत लेने के लिए आ गए? अब तरीका जो है, लीगल तरीका क्या है कि लोअर कोर्ट में कोई फैसला हो, लोअर कोर्ट के फैसले से आप माने सेटिस्फाइड नहीं है, आप हाई कोर्ट जाए, हाई कोर्ट में फैसला आ जाए, उससे भी सेटिस्फाइड नहीं है तो आप Supreme Court आ जाए। आप सीधे सीधे जो है सारी चीज़ों को फांद कर सीधे Supreme Court के पास कि भाई आप जैसे लग रहा है कि यहाँ पे इन लोगों ने मैंने बिल्कुल ये समझ रखा है कि सरकार इनके इशारे पे नाचेगी। जैसे ये हर चीज़ में अपने जिद पे अड़ अड़ जाते हैं, चाहे वो महिलाओं के उम्र का मसला हो, चाहे वो ट्रिपल तलाक का मसला हो, चाहे कंपनसेशन का मसला हो, चाहे किसी और चीज़ का मसला हो। यहाँ तो दिन के उजाले की तरह बिल्कुल साफ हो रहा है कि वहाँ की जो तस्वीरें आ रही है कि वहाँ पे वजू खाना के अंदर से Shivling निकल रहा है। तो ये बेकार की चीज़ें हैं। Supreme Court ने जो फैसला दिया है, जो चीज़ें Supreme Court से आज हुई हैं, वही होना था। और मैं आपको बता दूं, जितना ज़्यादा इसमें विरोध होगा, जितना ज़्यादा ये ओवैसी, ये बड़े-बड़े मौलाना जो आज दो दिन से लगातार जो है गलत बयानी कर रहे हैं, वो इस केस को और ख़राब करेगा। वहाँ Shivling निकला है, वो भी भोलेनाथ का ज्योतिर्लिंग। अब इसके ऊपर तो कोई मजाक और कोई इस तरह की चीजें, राजनीति का कोई स्पेस नहीं है। ये हिंदुओं के आस्था का केंद्र है और हिंदुओं के आस्था के साथ अब कोई मजाक उस केस में तो नहीं हो सकता, क्योंकि लोगों ने अब देख लिया है कि किस तरीके से मस्जिद के अंदर Shivling विराजमान है।
अब इस पूरे मामले में यूपी सरकार भी इन्वॉल्व हो गई है। Supreme Court ने सख्त निर्देश दिया, नोटिस भी जारी की गई है और कल तक की रिपोर्ट भी, कल तक रिपोर्ट भी सौंपना है। अब यूपी में योगी आदित्यनाथ की सरकार है और यो, यूपी का मसला है, तो योगी क्या एक्शन?
देखिए, एक्शन नहीं, अभी दो चीजें अब बाकी हैं। जो अगला स्टेप है वो दो दिन का वक्त मांगा गया था जो कोर्ट कमिश्नर की तरफ से, विशाल सिंह की तरफ से, कि हमें इतने सारे सबूत मिल गए, इतना सारा वीडियो, इतने सारे तस्वीरें और उसके ऊपर रिपोर्ट बनाने में मुझे दो दिन का वक्त और चाहिए। और मैं आपको बता दूं, दो दिन तक ये जो कोर्ट कमिश्नर की जो पूरी टीम होगी जो रिपोर्ट तैयार करेगा, वो सो नहीं पाएंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा।
लेकिन इसी बीच एक कोर्ट कमिश्नर अजय मिश्रा को भी हटा दिया गया।
वो इसलिए क्योंकि वो लीक कर रहे थे मसला को, वो वो चीज़ों को लीक कर रहे थे, वो नहीं करना चाहिए। भाई आप कोर्ट के द्वारा नियुक्त किए हुए लोग हैं, वो सैंक्टिटी होती है, वो उस तरह की चीज़ों को वो पालन करना चाहिए, तो उनको हटा दिया गया। लेकिन है क्या कि इतने सारे सबूत हैं कि इनको कंपाइल करने में, सारे सबूतों को एनालाइज करने के आपको रिपोर्ट में दर्ज कराने के लिए दो दिन का वक्त मांगा गया है। तो दो दिन के बाद इस रिपोर्ट को पेश किया जाएगा। अब रिपोर्ट पेश उधर होगा दो दिन के बाद, इधर दो दिन के बाद, जैसा आज की तारीख है, जैसे लोअर कोर्ट में भी सुनवाई चल रही है, सुप्रीम कोर्ट में भी हो रही है, तो उसी दिन उन्नीस तारीख को उसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हो रही होगी, जहां सरकार को अपना पक्ष रखना होगा और वहां बनारस के कोर्ट में इस रिपोर्ट को भी रखा जाएगा। उस दिन होना कुछ नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी सरकार की तरफ से सरकार को आदेश दिया जाएगा कि भाई वहाँ पे कोई तोड़ फोड़ ना हो, वहाँ जो है नमाज पढ़ने की व्यवस्था ठीक से हो, वहाँ जो है आ, जो साक्ष्य सबूत और शिवलिंग जो है उसकी सुरक्षा भी ठीक से हो। तो उसके लिए तो योगी सरकार तैयार है ही, इसमें कोई डाउट थोड़ी है।
लेकिन इसी बीच कई याचिकाएं भी हिंदू पक्ष की तरफ से आज रखी गई, चाहे वो जो डिस्टेंस बताया जा रहा है कि नंदी और Shivling के बीच जो दीवार है उसको तोड़ने की बात कही जा रही है, या मलबा हटाने की बात, शौचालय को शिफ्ट करने की बात, वजू को शिफ्ट करने की बात, ऐसे कई याचिकाएं दाखिल की गई है, उस पर कल फैसला आएगा।
देखिए वो सारी चीजें अब चुके भोलेनाथ वहां पे विराजमान हैं और ये बात अब पूरी दुनिया को मालूम चल चुका है, तो अब इसके सैंक्टिटी को मेंटेन करना तो कोर्ट की भी जिम्मेदारी है, सरकार की भी जिम्मेदारी है, प्रशासन की भी जिम्मेदारी है और वहां योगी सरकार की भी जिम्मेदारी है। कल अगर कोई कह दे कि भाई यहाँ पे कोई पवित्र चीज मिल गया, आप बगल में बाथरूम रखेंगे, आप वहां पे वजू करेंगे, ये तमाशा चल रहा है इस देश में, ये इस तरह की चीजें, ये आदमी बोल कैसे रहा है, यही आश्चर्यचकित मैंने बात है कि ये बात आप बोल कैसे सकते हैं। जब वहां पे बात हो गया कि भाई वहां पे जो है वो एक शिवलिंग है, वहां पे आप वहां पे वजू करने की आप प्ली कर रहे हो, मैंने are you out of your senses? आप वहां पे ये कहोगे कि भाई हम वहां पे बगल में बाथरूम, तो ये जो हिंदू पक्ष की तरफ से जो याचिकाएं दी जा रही हैं ये लॉजिकल है। अब ये केस का डिसीजन जब होगा सो होगा, लेकिन तब तक तो आपको इस सारी चीजें मेंटेन करनी पड़ेगी। अब वहां कोई कहे कि भाई यहाँ पे शिवलिंग प्राप्त हो गया है, मैं वहां पे कूड़ा फेंकूंगा, मतलब ये बदतमीजी है और कोई और कोई बात नहीं है।
लेकिन जिस तरह से याचिकाओं का अंबार लग गया, उससे मुस्लिम पक्ष में काफी ज्यादा विरोध देखा जा रहा है।
देखिए हकीकत क्या है, हकीकत एक है, वो ये कि ज्ञानवापी के पास जिस जगह पे शिवलिंग है वहां पे ज्योतिर्लिंग का विशाल मंदिर हुआ करता था, जिसे मुस्लिम आक्रांताओं ने, औरंगजेब ने तोड़ के वहां पे मस्जिद बना दी। इसमें किसी की कोई, इसमें कहीं कोई डाउट किसी के दिमाग में होना ही नहीं चाहिए। ये दस्तावेज या जो जितने भी साक्ष्य हैं वो यही बता रहे हैं कि दिस इज व्हाट हैपेंड. अब सवाल ये है कि इसको रिजॉल्व कैसे किया जाए। अब तक तो आपने हिंदुओं को टोपी पहना दिया कि वहाँ दारा शिकोह जो है वो हिंदू देवी, हिंदू ग्रंथों को का ट्रांसलेशन करते थे, वहाँ पे बनारस जो है गंगा जमनी तहजीब का एक बहुत बड़ा, अब कहानियाँ समझ में आ रही है कि बनारस में छह वापी थे, तीन लुप्त हो गए, कहाँ क्या बन गया, कहाँ खत्म हो गया। वो, वो जो लोग बनारस आया करते थे, इन वापी में जाकर के ध्यान, अर्चन, पूजा पाठ सारा कुछ होता था। बनारस की के काला इतिहास जो है अब देश को मालूम होना चाहिए कि बनारस जो एक पवित्र नगरी, बनारस अकेला एक ऐसा शहर है जिसे भोलेनाथ ने बसाया है। बनारस दुनिया का सबसे प्राचीन शहर है। यहाँ पे हजारों की संख्या में मंदिर हुआ करते थे और ये कोई इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स नहीं था, ये एक डिवाइन प्लेस माना जाता था, स्पिरिचुअल प्लेस माना जाता था और यहाँ पे हजारों मंदिरों को नष्ट किया गया। अब ये टाइम है इन सारी चीज़ों को जानने, समझने और जो हिस्टोरिकल रॉन्ग है उसको करेक्ट करने का, और ये जिम्मेदारी वर्तमान की मोदी सरकार, वहाँ पे योगी सरकार, कोर्ट्स और खास करके सुप्रीम कोर्ट की ये जिम्मेदारी है। अदरवाइज ये जितने भी चीज़ें जो लोग कहते हैं कि भाई हिंदू मुसलमान के बीच में एकता होनी चाहिए, ये होना चाहिए, ये सब छलावा है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट के लिए।
धन्यवाद।
तो अब हमें इंतजार करना होगा 19 तारीख का, क्योंकि अब अगली सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में 19 तारीख है और वही सर्वे की पूरी रिपोर्ट भी 19 तारीख को ही सौंपी जाएगी। तो कुल मिलाकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त आदेश और निर्देश दिए हैं, साफ-साफ शब्दों में कह दिया है कि नमाज पढ़ने से किसी को दिक्कत ना हो, DM को भी निर्देश जारी किए हैं। वहीं साफ तौर पर यह भी कह दिया है कि शिवलिंग वाली जगह को सुरक्षित और संरक्षित किया जाए और वजू की जगह को सील किया जा सकता है। इस बड़ी अपडेट में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.